देखिए लिविंग रिलेशन एक वेस्टर्न कल्चर आधारित ही एक परंपरा है और ये भारत में अपनाना बहुत ही थोड़ा अटपटा सा लगता है। कोई लिविंग रिलेशन में रह के अपने माँ बाप से अलग रह रहा है तो क्या अपने दूसरे आने वाले जो वक्त उसको क्या देगा?
Live in relationship हम पेरेंट्स के अगेंस्ट जाके कर रहे हैं। और अकॉर्डिंग टू मी अगर कोई अपने पेरेंट्स के प्रति नहीं लॉयल है, जो बचपन से लेके अब तक साथ है, तो वो फिर दो तीन चार दस साल के रिलेशनशिप के प्रति क्या लॉयल रहेगा?
नहीं। ठीक है, लोग ऐसा बोलते हैं कि हाँ, ये मेरी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड है या फिर यूनिवर्सिटी आते भी सब स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ये बात केवल टाइम पास के लिए कि यूनिवर्सिटी में टाइम पास करेंगे और ये शादी तक पहुँच नहीं पाता है। हम अपने सेलिब्रिटीज़ हैं, वो टिकते हैं, नहीं टिकते हैं। उनका तो कितने साल का रहता है कि अभी ओल्ड एज पे आ गए हैं और आने के बाद भी उन लोग के डाइवोर्स हो रहे हैं या इस समय गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड या ब्रेकअप एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो मैम ये कौन सी, हम लोग तो आम आम आदमी हैं और यहाँ पे सब वही आम जनता है।
कि जैसे आप अरेंज मैरिज को ही देख लीजिए, आप वहाँ पे भी देखते हैं तो वहाँ पे भी दहेज के लिए महिलाओं को शादी के बाद भी उनके फांसी या लगाना पड़ता है या फिर मर्डर उनका कर दिया जाता है। और यहाँ पे आप Live in relationship में भी देखिए तो यहाँ पे भी कुछ कुछ घटनाएँ हम लोग को देखने को मिलती हैं। तो हम किसी छुटपुट घटनाओं से या एक दो घटनाओं से हम किसी पूरी विचारधारा को नहीं बदल सकते, है ना।
नमस्कार, मैं अनन्या मिश्रा और आप देख रहे हैं Janta Junction. इस वक्त हमारे साथ कुछ छात्र मौजूद है और हम उनसे उनका विचार जानेंगे। विचार क्या है, हम आपको बता दें कि दिल्ली एक मौत की नगरी बनती जा रही है। क्या दिल्ली में लड़कियां सुरक्षित नहीं खुद को महसूस कर पा रही हैं? क्या दिल्ली सरकार हाथ पे हाथ रख के बैठी हुई है, वो कोई एक्शन नहीं ले रही है? आए दिन कभी दिल्ली में कंझावला वाला कांड होता है, लड़की को 40 किलोमीटर तक गाड़ी से घसीसा घसीटा जाता है। वहीं दिल्ली में आफ्ताब और श्रद्धा का कांड होता है जिसमें श्रद्धा के 35 टुकड़े कर दिए जाते हैं और उसके बाद से अब नया मामला आता है सेम टू सेम श्रद्धा और आफ्ताब की तरह। फर्क सिर्फ इतना होता है कि श्रद्धा को श्रद्धा के 35 टुकड़े हुए रहते हैं और इसमें निक्की यादव को गला दबाकर उसका लिव इन पार्टनर मर्डर कर देता है और अगले दिन शादी किसी और लड़की से रचा लेता है। ये कितना सही है? क्या Live in relationship में रहना चाहिए लड़कियों को या फिर नहीं रहना चाहिए? यहाँ पे छात्र मौजूद है, कुछ छात्र लड़के हैं, कुछ लड़कियां हैं। इन दोनों के ओपिनियन हम जानेंगे और आप तक पहुंचाएंगे कि इनके हिसाब से क्या सही लगता है। सबसे पहले तो आप अपना नाम बताइए।
मेरा नाम गौरव कुमार शुक्ला है।
जी, आप इस Live in relationship को लेकर क्या कहना चाहेंगे जैसा कि निक्की यादव के साथ हुआ?
देखिए लिविंग रिलेशन एक वेस्टर्न कल्चर आधारित ही एक परंपरा है और ये भारत में अपनाना बहुत ही थोड़ा अटपटा सा लगता है, इसलिए हमारे हिसाब से ये बेहतर नहीं है।
तो फिर Live in relationship में जो लोग रह रहे हैं, माँ बाप को साइड में हटा दे रहे हैं, वो लोग किस बेसिस पे कर रहे हैं? उन लोग के प्यार और मोहब्बत को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
वो अपना फ्यूचर खुद ही बिगाड़ रहे हैं। आप ये सोचिए, जब कोई लिविंग रिलेशन में रह के अपने माँ बाप से अलग रह रहा है तो क्या अपने दूसरे आने वाले जो वक्त उसको क्या देगा?
उसको क्या देगा? आपका क्या विचार है सर इस पे?
मेरा विचार यही है कि मतलब ये नहीं होना चाहिए। लिविंग रिलेशनशिप इंडिया में तो पॉसिबल नहीं है मेरे हिसाब से तो होना मतलब ये होना ही नहीं चाहिए। उसी की वजह से ये आजकल आए दिन आपने बताया था कि मतलब मैंने सुना था पढ़ा भी था कि ऐसे कांड हो रहे हैं ये सब तो इसके लिए ये नहीं होना चाहिए।
इसके लिए क्या ऐसा कोई कानून लाना चाहिए जिससे कि ये बंद हो जाए?
सरकार को कानून लाना चाहिए कोई मतलब एक क्राइटेरिया होना चाहिए इसका अगर सरकार ऐसा चाहती है तो बट मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए, Live in relationship के खिलाफ हैं आप।
यस मैं।
आपका क्या विचार है मैडम इस पे?
Ma'am I also agree with him क्योंकि Live in relationship हम पेरेंट्स के अगेंस्ट जाके कर रहे हैं और अकॉर्डिंग टू मी अगर कोई अपने पेरेंट्स के प्रति नहीं लॉयल है जो बचपन से लेके अब तक साथ है तो वो फिर दो तीन चार दस साल के रिलेशनशिप के प्रति क्या लॉयल रहेगा?
नहीं रहेगा। आपका क्या विचार है?
मैम सेम कि अगर हम Live in relationship में रह रहे हैं तो हम अगर पेरेंट्स के अगेंस्ट जा रहे हैं, उन्हें छोड़ के रह रहे हैं, तो फिर मतलब ये है कि उनके अगर हम उनके नहीं हो सके तो हम दूसरी साइड क्या ही कर सकते हैं। मतलब मैं इसके अगेंस्ट नहीं मतलब वो नहीं हूँ, अगेंस्ट में हूँ, नहीं होना चाहिए।
अगेंस्ट में। तो यहाँ पे आप सब लोग ने ये बला बताया कि हम अगेंस्ट में हैं। क्यों आजकल तो 99% गर्लफ्रेंड एंड बॉयफ्रेंड रिलेशन एक रह रहा है, वो मेरा बॉयफ्रेंड है, मैं उसकी गर्लफ्रेंड हूँ, कल को हम शादी करेंगे। ऐसी-ऐसी ज़्यादातर कहानियाँ सुनने को मिलती है और देखने को मिलती हैं, तो फिर Live in relationship को आप लोग गलत क्यों कह रहे हैं? आपका क्या विचार है?
अ, ये बात अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की है तो ये टोटल टाइम पास है। इस वजह से क्योंकि अ, ठीक है लोग ऐसा बोलते हैं कि हाँ ये मेरी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड है या फिर यूनिवर्सिटी आते भी सब स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ये बात केवल टाइम पास के लिए कि यूनिवर्सिटी में टाइम पास करेंगे और ये शादी तक पहुंच नहीं पाता है। और यहाँ पे भी अगर बात Live in relationship की की जाए तो यहाँ पे भी inter caste live in relationship भी ठीक है क्योंकि ऐसी बात नहीं है कि सारे पेरेंट्स मना करते हैं या सब इसके खिलाफ होते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। कुछ ऐसे भी होते हैं कि जो अपने पैर पे खड़े रहते हैं, सक्सेसफुल होते हैं और पेरेंट्स भी राजी भी होते हैं और उनकी शादी चल भी जाती है और शादी तक बात पहुंचती भी है। लेकिन यहाँ पे बात जब इंटर कास्ट की आ रही है और जैसे कि ये श्रद्धा केस मर्डर वाला हुआ था, तो उससे बात यह कि यूथ्स बहुत ज़्यादा उससे मतलब प्रोत्साहित भी हो रहा है, वहाँ से भी वो सीख रहे हैं क्योंकि ये कांड ऐसे नहीं हुआ है। क्योंकि कई सारे उसके बाद ऐसा केस मतलब सुनने को मिला कि जो भी मतलब हिंदू या कोई और कास्ट अगर मुस्लिम रिलीजन से जुड़ा हुआ था Live in relationship के लिए, तो उसमें भी कई सारे लड़की लड़कियों ने ब्रेकअप किया कि नहीं भाई जब ऐसे हो रहा है तो ये पक्का बात आगे बढ़ेगी और ऐसे ही होने वाला है। और देखिए करते करते अगर आज फिर से ऐसा केस आ ही गया सामने कि मतलब इंटर कास्ट से रिलेटेड ऐसा मर्डर फिर से आ गया।
लेकिन लेकिन अ, साहिल तो मुस्लिम नहीं थे, वो साहिल गहलोत थे, तो वो हिंदू में आए ना, तो फिर तो फिर ये कैसे हुआ?
ओके।
इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
ओके, तो मैम इसकी भी अगर बात है तो मैम हम यही बोलेंगे कि ये गलत ही था क्योंकि हो सके कहीं ना कहीं वो वहाँ भी टाइम पास हो, क्योंकि ये पीछा छुड़ाने वाली बात हुई ना।
5 साल का रिलेशन था, 5 साल का।
मैम होता है मैम, इससे ज़्यादा ज़्यादा रिलेशनशिप्स मैम अपने सेलिब्रिटीज़ हैं वो टिकते हैं नहीं टिकते हैं, उनका तो कितने साल का रहता है कि अभी ओल्ड एज पे आ गए हैं और आने के बाद भी उन लोग के डाइवोर्स हो रहे हैं या इस समय गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या ब्रेकअप एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो मैम ये कौन सी, हम लोग तो आम आम आदमी हैं और यहाँ पे सब वही आम जनता है।
तो फिर लड़कियों को आखिर करना क्या चाहिए? आप लड़की हो, आप लड़की का ओपिनियन बताओ कि आखिर लड़की को करना क्या चाहिए? क्या किसी के साथ रिलेशन में रहना चाहिए या फिर नहीं रहना चाहिए? और अगर रिलेशन में रह रही है तो Live in में ना रहे या फिर रहे, क्या इस पे क्या आपका विचार है?
मैम अगर इसकी बात आती है तो एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन ट्रस्ट और कहीं-कहीं ये ट्रस्ट भी टूटता है और जो कि मैम हमको ये सब बिल्कुल पसंद नहीं है और हमको पता है कि कहीं न कहीं ये जाके लास्ट में ये जो अभी केस हो रहा है, वो सब होना है या ब्रेकअप होना है या बाद में लड़का कहे कि हम इंटरेस्टेड नहीं है, लड़की कहे कि हम इंटरेस्ट नहीं है, शादी तक नहीं पहुँचे और किसी न करके ब्रेकअप तक ये बात पहुँचता है। तो इस वजह से हम बिल्कुल भी इसमें इंटरेस्टेड नहीं है और बात रही अल दूसरी लड़कियों की भी तो हम अभी तक जितना नोटिस किया है, मेरे आस-पास की मेरी फ्रेंड्स, मेरे क्लासमेट्स या अभी तक जितने भी हैं उतने में यही देखे हैं कि लास्ट में जाते तो हम पहले समझाते तो हैं, लास्ट में जाके यहीं पहुँचता है बात कि ब्रेकअप होगा क्योंकि शादी तक नहीं पहुँच सकता है।
तो फिर अरेंज मैरिज जो मैरिज जो होता है उसमें भी तो डिवोर्स होता है, उसमें भी तो रिश्ते टूटते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। मैम यही बात है, तो इसलिए तो हम दोनों नहीं कह सकते हैं क्योंकि अरेंज मैरिज में भी बात ये है लड़कियाँ सोचती हैं कि अगर हम अरेंज मैरिज करके जा रहे हैं तो लड़का सपोर्टिव नहीं होगा, फैमिली सपोर्टेड नहीं होगा, नहीं होगा तो अरेंज मैरिज भी इस वजह से नहीं चल पाती है क्योंकि अ, जैसे कि लव मैरिज में लड़कियों का क्या मानना है कि अगर हम शादी करके जाएँगे तो लड़का सपोर्ट करेगा, फैमिली सपोर्टिव होगी कि सब हमको पहले से जानते रहेंगे और हमको एडजस्ट होने में दिक्कत नहीं होगा। तो अ, मैम अगर बात किया Live in relationship की तो हम टोटल इसको ना ही तो कोई गलत कह सकता है और ना ही तो कोई इसको सही कह सकता है। यस मैम, ये बीच की बात है और मैम कहीं जगह
ये ट्रस्ट पे डिपेंड करता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है।
बिल्कुल, कभी भी कुछ भी हो सकता है।
कभी भी कुछ भी हो सकता है। आपका क्या विचार है इस मैटर पे, ये बताइए?
मैम जो एक <laughs> ओके मैम जो ये घटना हुआ है हम हमारे सरकार के लिए बहुत शर्मनाक बात है और जो रिलेशनशिप है इसको भारत में बंद कर देना चाहिए ताकि सभी बच्चे अपने माँ बाप के साथ रहें और अपने माँ बाप के साथ
माइक मेरे पास। माँ बाप के साथ रहे, लेकिन जो
हाँ और उनके कहने पे ही जो कुछ करें करें।
लेकिन लेकिन श्रद्धा तो अपने माँ बाप के खिलाफ थी, वो तो बोल के गई थी कि मैं आप लोग से कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती।
तो मैम जो देखिए हुआ।
तो ये तो ये सबके साथ होगा,
मैम सबके साथ नहीं हुआ कुछ के साथ तो हो रहा है ना।
कुछ के साथ हो रहा है। आपका क्या इस पे विचार है सर Live in relationship को लेकर?
मेरा नाम धनंजय शर्मा है। देखिए, मैं दो अतिवादी विचारधाराओं पे जाने से बचना चाहूँगा कि जैसे आप अरेंज मैरिज को ही देख लीजिए, आप वहाँ पे भी देखते हैं तो वहाँ पे भी दहेज के लिए महिलाओं को शादी के बाद भी उनके फांसी या लगाना पड़ता है या फिर मर्डर उनका कर दिया जाता है। और यहाँ पे आप Live in relationship में भी देखिए तो यहाँ पे भी कुछ कुछ घटनाएँ हम लोग को देखने को मिलती हैं। तो हम किसी छुटपुट घटनाओं से या एक दो घटनाओं से हम किसी पूरी विचारधारा को नहीं बदल सकते, है ना? उसको ये दो विचारधाराएँ हैं, दो जीने का तरीका है। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे हम लोग को फ्रीडम की चाह है।
तो आप सपोर्ट किस रिलेशन को कर रहे हैं?
देखिए, हम सपोर्ट दोनों को करते हैं, हमें किसी से तकलीफ़ नहीं है। हम किसी अतिवादी विचारधारा में नहीं जाना चाहते कि मैं इसे बंद करना चाहता हूँ या उसे लागू करवाना चाहता हूँ। और अगर ये इलीगल रहता तो भारत में बैन हो ही गया होता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट भी इसको नहीं बैन करता है, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग मॉडर्न होते जा रहे हैं, हमारे विचार बढ़ते जा रहे हैं, तो हम लोग को स्वतंत्रता प्राप्त होती जा रही है जीने का, अपने लाइफ में डिसीजन लेने का। तो राइट टू मैरी या right to live with anyone, this is also our fundamental right.
Okay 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 sir आपका क्या विचार है Live in relationship में रहना चाहिए या फिर नहीं रहना चाहिए, जिस तरह से आए दिन दिल्ली में कांड होता जा रहा है?
मैम ये जो कांड हुआ है दिल्ली में, ये तो बहुत ही मतलब क्या कहते हैं निराशाजनक है। और जी और अब जो करें ये रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए, हमारे हिसाब से तो ये रहना चाहिए।
रहना चाहिए।
जी मैडम।
तो फिर ये कांड क्यों हो रहा है?
उस
इतना ही ट्रस्ट है, इतना ही प्यार है, साथ में हम समय बिता रहे हैं, शादी के पहले शादीशुदा जैसे रह रहे हैं, तो फिर ऐसे क्यों आ रही हैं घटनाएं?
अब ये तो मैम व्यक्ति के ऊपर उनके क्या कहते हैं उनके परिवार के मतलब जो संस्कार हैं उनके कैसे उनके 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 परवरिश हुई है उनका, किस उनका समाज कैसा मतलब उसका वहाँ का माहौल कैसा रहा है, उस सब उनके ऊपर डिपेंड करता है। फिर और कुछ जैसे मान लीजिए पढ़ाई लिखाई के ऊपर भी डिपेंड करता है। बच्चों को अपने माता पिता को थोड़ा विश्वास भी रखना चाहिए। जैसे ये नहीं कि पूरी जो हम पढ़ लिख रहे पढ़ लिख रहे हैं सब कुछ वो पढ़ा लिखा हुआ रटा रटाया हुआ हमारे दिमाग में जो बैठ गया या किसी को हम देख देख रहे हैं और उसी को देख कर हम उसको क्या कर रहे हैं अपने ऊपर क्या करते हैं उसे अनुसरण कर ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए मैडम।
ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब आप दोनों चीज को सपोर्ट कर रहे हैं, खास करके आप Live in relationship को सपोर्ट कर रहे हैं।
ऐसा नहीं। जी मैडम।
चलिए ठीक है, तो ये थे हमारे साथ कुछ छात्र मौजूद जिनका ये कहना है कि कुछ का कहना है कि Live in relationship बढ़िया भी और कुछ का कहना है कि नहीं भी, उसके प्रति एक सरकार को कानून बनाना चाहिए जिससे कि ये सारी चीज़ें पे रोक लग सके और ये घटनाएं ना घटे। देखते हैं कि सरकार क्या इस पे एक नया कानून लागू करता है या नहीं करता है कि आए दिन ऐसी लड़कियां हवस का शिकार होती जाएंगी और टाइम पास करने वाले टाइम पास करके और Live in relationship रह में रह के और अपने आप को महान बता के और फिर उसका यूज़ करके उसका मर्डर कर दे, तो क्या ये कब तक मतलब ऐसे चलता रहेगा या फिर इसको सरकार कहीं ना कहीं इसको स्टॉप करेगा या फिर लड़कियों को कोई बुद्धि और विवेक आना चाहिए। खैर ये तो अब आने वाला वक्त बताएगा इस पे कानून लागू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इसी के साथ मैं अनन्या मिश्रा आपसे विदा लेती हूँ। देखते रहिए Janta Junction. जय हिंद।